Hello friends, welcome to our channel trending Pradesh. This is uma shankar. दोस्तों, 2 दिसंबर के जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ हैं उससे जो important current affairs के क्वेश्चंस बन सकते हैं वो इस वीडियो में बताया गया है। और ये करंट अफेयर के videos daily basis, weekly basis और मंथली बेसिस पर प्रोवाइड कराया जाता है। और हर दिन जो वीडियोस होंगे उस पर जो क्वेश्चंस बताए जाएंगे, ऐसा नहीं कि क्वेश्चंस के नंबर फिक्स होंगे, ये न्यूज़ के अकॉर्डिंग वेरी कर सकता है। जैसे कि आज मैं आपको 10 MCQs बताने वाला हूँ। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, और हाँ, ये क्वेश्चन को मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में बताऊंगा ताकि किसी भी लैंग्वेज के कैंडिडेट को प्रॉब्लम ना हो। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में 24वें महालेखा नियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है? Who has been appointed as the twenty fourth controller general of accounts? J P S Chawla, Soma Roy Barman, Ashutosh Sahay, Patralekha Dutta. देखिए यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है जेपीएस चावला, ये twenty third controller general of accounts है, लेकिन 1 दिसंबर को ये पोस्ट सोमा रॉय बर्मन को मिल गया, लेकिन न्यूज़ 2 दिसंबर को आया है। और सोमा रॉय बर्मन देखा जाए तो ओवरऑल ट्वेंटी फोर्थ सी जी ए है, लेकिन अगर वीमेन की बात की जाए तो ये सेवन्थ वीमेन सी जी ए हैं। तो इसका आंसर क्या है? ऑप्शन 2 सोमा रॉय बर्मन। और इसके पहले ये additional controller general of accounts रह चुकी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country took over the G twenty presidency recently from Japan? Japan के बाद किस देश को जी ट्वेंटी देशों का अध्यक्ष बनाया गया है? 2019 में जी ट्वेंटी का समिट जापान में हुआ था और इसीलिए जापान के पास इसकी प्रेसिडेंसी थी। जिस कंट्री में ये होना होता है, जहाँ पर ये समिट होता है, उसी कंट्री के पास इसका प्रेसिडेंसी होता है। अब जापान का ये कंप्लीट हो गया, तो अब ये सऊदी अरेबिया में 2020 में होने वाला है, इसलिए जापान से प्रेसिडेंसी अब सऊदी अरेबिया के पास आ गया। 2020 में सऊदी अरेबिया के रियाद में ये होने वाला है। तो इसका आंसर क्या है? Option 3 Saudi Arabia. Next question है, नियमित टीकाकरण से छोटे बच्चों को बीमारियों से बचाने के लिए सरकार द्वारा कौन सा कार्यक्रम चलाया गया है? Which program has been launched by the government to protect children from disease who were left uncovered during regular immunization? देखिए, टीकाकरण का एक टाइम लिमिट होता है, लेकिन कुछ लोग अपने बच्चों को वो टीका नहीं दिला पाते हैं।
अब उसी के लिए अब टीकाकरण नहीं हुआ है तो हो सकता है फ्यूचर में बीमारी हो जाए, जैसे कि टीबी, टेटनस, हेपेटाइटिस। तो इसी से बचने के लिए ये मिशन इंद्रधनुष 2.0 लॉन्च किया गया है। ये इनिशियली 2017 में ही लॉन्च किया गया था, लेकिन ये हर साल स्टार्ट किया जाएगा और अभी ये दिसंबर 2019 से स्टार्ट होगा और मार्च 2020 तक चलेगा। और इसमें दो साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं, साथ ही साथ जो प्रेग्नेंट वीमेन हैं, उन्हें ये टीका दिया जाएगा, ये वैक्सीनेशन दिया जाएगा। तो इसका आंसर क्या है? Option two, mission Indradhanush 2.0। Next देखते हैं। नेक्स्ट है first country in the world to make digitalisation of entire process for Hajj. हज के लिए पूरी प्रक्रिया का डिजिटलीकरण करने वाला दुनिया का पहला देश कौन है? हज जिसमें मक्का मदीना जाया जाता है और इसको अप्लाई करने से लेकर वहाँ जाना, वहाँ ठहरना, वहाँ से वापस आना, ये सारे प्रोसेस को इंडिया ने पूरी तरह से डिजिटल कर दिया है, ऑनलाइन कर दिया है। इसके लिए different different mobile app launch किए गए हैं, जैसे कि ई वीज़ा जिसके थ्रू हज के लिए अप्लाई करना होता है, ई मसीहा जिसके थ्रू हेल्थ से रिलेटेड इशू या फिर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराया जाता है। मतलब किसी भी तरह का इंफॉर्मेशन हो, किसी भी तरह का काम हो तो मोबाइल से ही सारा काम हो सकता है। और ये प्रोसेस को डिजिटल करने वाला इंडिया अभी एकमात्र कंट्री है और इसलिए ये पहला कंट्री भी है। तो इसका आंसर क्या होगा? Option three India. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और श्रीलंका के बीच 2019 में हो रहे सातवां सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? The seventh military exercise between India and Sri Lanka in 2019 is. यहाँ जो आप ऑप्शंस देख रहे हैं, समुद्र शक्ति, समुद्र शक्ति ये इंडिया एंड इंडोनेशिया के बीच होता है, मैत्री ये इंडिया एंड थाईलैंड के बीच होता है, सूर्य किरण ये इंडिया एंड नेपाल के बीच है और मित्र शक्ति ये इंडिया एंड श्रीलंका के बीच है। इसका सेवन्थ एडिशन पुणे में 2 दिसंबर को स्टार्ट हुआ है और इसमें क्या होगा, दोनों देशों के कुछ टेक्निक्स आपस में शेयर किए जाएंगे। एक तरह से आपस में मिलकर ये समझौता किया जाता है कि दोनों देशों के लिए शांति बनाए रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए मित्र शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Abu Dhabi Grand Prix title 2019 won by. Abu Dhabi Grand Prix 2019 को किसने जीता है? ये 2 दिसंबर को ही हुआ था और इसमें जो टॉप आए थे जिसने इस टाइटल को जीता है वो है लेविस हैमिल्टन, जो कि मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। इसके बाद जो सेकंड नंबर पे आए थे वो थे मैक्स वेस्टैपन, जो कि रेडबुल के ड्राइवर हैं, और चार्ल्स लेक्लर्क ये फेरारी के ड्राइवर हैं जो कि थर्ड पोजीशन पे आए थे। और अगर लेविस हैमिल्टन की बात करें तो इस साल इन्होंने 21 रेस में पार्टिसिपेट किया, जिसमें 11 रेस को इसने अपने नाम कर लिया है और अभी तक टोटल 84 चैंपियनशिप को इन्होंने जीता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option three Lewis Hamilton. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से कौन भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट बन गई हैं? The first women pilot in Indian Navy is. यहाँ पर ऑप्शन है शिवांगी, भावना कंत, मोहना सिंह, मोहन सिंह, अवनी चतुर्वेदी। तो भारतीय नौसेना में इंडियन नेवी में पहली महिला पायलट, फर्स्ट वीमेन पायलट बनने वाली जो फीमेल पर्सन है वो शिवांगी है, जो कि सब लेफ्टिनेंट है। और ये जो बाकी के ऑप्शंस आप देख रहे हैं, भावना कंत, ये इंडियन एयरफोर्स में पहली महिला पायलट है। उसके बाद मोहन सिंह, मोहना सिंह, अवनी चतुर्वेदी, ये दोनों भी भावना कंत के बाद महिला पायलट बनी थी इंडियन एयरफोर्स में। और ये जो शिवांगी है ये बिहार की रहने वाली हैं, मुजफ्फरपुर की। तो इसका आंसर क्या है? Option one Shivangi. Next question है, when is International Day for the Abolition of Slavery observed? निम्नलिखित में से किस दिन अंतर्राष्ट्रीय दासता उन्मूलन दिवस मनाया जाता है? ये जो अंतर्राष्ट्रीय दासता या गुलामी उन्मूलन दिवस है, International Day for the Abolition of Slavery, ये 2 दिसंबर को मनाया जाता है। और ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि किसी भी तरह का गुलामी हो, चाहे वो फोर्सफुल मैरिज हो, किसी का एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट खड़ा होना, या फिर चाइल्ड मैरिज, इसके अगेंस्ट में जो भी स्टेप्स लिए गए हैं उसके लिए, उसके सफल कदम के लिए, सक्सेसफुल स्टेप्स के लिए ये दिवस मनाया जाता है। तो इसका आंसर क्या है? सेकेंड दिसंबर, ऑप्शन टू। और यहाँ पर ये जो डे है ये यूनाइटेड नेशंस ने इसे डिक्लेयर किया है। और यूनाइटेड नेशंस का आपका ये डेट पता होना चाहिए कि ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 को ये इस्टेब्लिश हुआ है। और अभी इसके जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो एंटोनियो गुटेरेस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्सिको के अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में पहला एशियाई देश कौन है? First Asian country to participate recently as guest of honour in Mexico International Book Fair. ये जो बुक फेयर है मैक्सिको का, स्पेनिश लैंग्वेज में ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा बुक फेयर है और इसमें इंडिया को guest of honour as a guest of honour शामिल किया गया था। और ये पूरे एशिया का पहला कंट्री है जिसे ये सम्मान दिया गया है। और वहाँ पर इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाले थे एचआरडी के स्टेट मिनिस्टर संजय धोत्रे। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या है? Option two India. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने हाल ही में किस देश से 11,000 मैट्रिक टन प्याज आयात करने का आदेश दिया है? From which country India has order to import 11,000 metric ton onions. India में जो प्याज की किल्लत चल रही है, जो क्राइसिस है जिसके कारण प्याज का प्राइस बढ़ गया है, उसके कारण इंडिया का जो कंज्यूमर अफेयर का डिपार्टमेंट है उन्होंने एमएमटीसी को, Minerals and Metal Trade Corporation, इससे ऑर्डर दिया है कि आप तुर्की से 11,000 मैट्रिक टन प्याज इंपोर्ट कीजिए। तो ये 11,000 मैट्रिक टन ऑनियंस तुर्की से इंपोर्ट किया जाना है। तो इसका आंसर क्या है? ऑप्शन थ्री तुर्की।
तो ये टोटल टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे दो दिसंबर के, और इसी तरह से हर दिन जो important current affair के क्वेश्चंस होंगे वो प्रोवाइड कराए जाएंगे। और जैसा कि मैंने कहा, डेली बेसिस, वीकली बेसिस और मंथली बेसिस पर ये लेक्चर प्रोवाइड कराया जाएगा। और इसके जो pdf files हैं वो आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद ले सकते हैं, या फिर आप हमारे पेज www.trendingpradesh.com में विजिट करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और इन क्वेश्चनों का ऑनलाइन प्रैक्टिस करने के लिए भी आप हमारी वेबसाइट में विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay, thanks for watching this video and see you soon.